निप्पॉन डेंड्रो बिजली परियोजना के लिए पिछले 27 वर्षों से अधिग्रहित की गई कृषि भूमि आज भी पड़ती है।
राकंपा अध्यक्ष शरद पवार ने कहा कि वह इसे बड़ा प्रोजेक्ट बनाने और बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए जल्द ही मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से चर्चा करेंगे। इस मौके पर राकंपा नेता प्रफुल्ल पटेल और सुबोध मोहिते मौजूद थे। 27 साल पहले भद्रावती तालुका में निप्पॉन डेंड्रो बिजली परियोजना के लिए एक हजार एक सौ तिरासी दशमलव दो तीन हेक्टेयर कृषि भूमि का अधिग्रहण किया गया था। परियोजना का शिलान्यास समारोह 29 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव द्वारा आयोजित किया गया था। इस अवसर पर शरद पवार मौजूद रहे। साथ ही तत्कालीन ऊर्जा मंत्री के पी एन साल्वे और इस्पात समूह के अध्यक्ष मित्तल भी उपस्थित थे। शरद पवार को इस जगह का दौरा करना चाहिए। बालू धनोरकर ने पहले उनसे इस मुद्दे पर चर्चा की थी। 19 नवंबर को एक बहुत ही व्यस्त कार्यक्रम में पार्टी कार्यकर्ताओं के आग्रह पर पवार भद्रावती में रुक गए। निप्पॉन सीट को लेकर राकंपा नेता मुनाज शेख, सुधाकर रोहनकर और विलास नेरकर ने उन्हें बयान दिया। उन्होंने इसे स्वीकार कर लिया और कहा कि वह इस मामले पर मुख्यमंत्री से चर्चा करेंगे। तालुका में बेरोजगारों को रोजगार प्रदान करने के लिए स्थानीय लोगों के साथ-साथ निप्पॉन के लिए नए उद्योगों और अवसरों के बारे में एक बयान जारी किया गया था। जिला अध्यक्ष फयाज शेख के माध्यम से आयुध कर्मियों को असंगठित श्रमिक प्रकोष्ठ के माध्यम से निजीकरण दिया गया। राकांपा के राज्य प्रतिनिधि मुनाज शेख, तालुका अध्यक्ष सुधाकर रोहनकर, विधानसभा अध्यक्ष विलास नेरकर, सुनील महले, फयाज शेख, रोहन कुटेमाटे, पनवेल शेंडे, रवि नागपुरे, सबिया देवगड़े, कृष्णा तुरंकर, संतोष वासमवार, सूरज लावड़िया, बाबू सैयद, रोहित वांकर, सुशांत लाड़ंगे, राजेंद्र तजने, सर रोशन कोमरेड्डीवार, इरफान कुरैशी, राकेश किनकर उपस्थित थे। भद्रावती से BCN news के लिए शंकर डे की रिपोर्ट।